हेलो गाइस व्हाट्सअप तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं chapter number thirty one of a brief history of modern India by Rajiv Ahir जो स्पेक्ट्रम का लेटेस्ट एडिशन है। सो लेट्स बिगिन तो जो ये Peasant Movement है, इसमें हम देखेंगे 1857 से लेकर 1947 तक। तो बिगिन करते हैं with the first heading peasantry under colonialism कि पीजेंट्री कॉलोनियलिज्म के अंदर। और जो इसमें दिया हुआ है कि जो इंडियन पीजेंट थे, वो गरीबी की तरफ़ मुड़ रहे थे तो वो डायरेक्ट रिज़ल्ट था ट्रांसफॉर्मेशन का, उनका एग्रीकल्चर स्ट्रक्चर की तरफ़, कि जैसे ही उनका काम धंधा कुछ नहीं हो रहा था तो एग्रीकल्चर की तरफ़ जा रहे थे। तो इससे क्या है और क्राउडिंग हो रही थी लैंड की तो ये नीचे दिए हुए हैं कि जो कॉलोनियल इकोनॉमिक पॉलिसीज़ थी उसके कारण, और जो हैंडीक्राफ्ट था उसका रुइन हो चुका था, ख़त्म हो चुका था, जिससे कि और क्राउडिंग हो रही थी लैंड की, वो विलेज की तरफ़ भाग रहे थे। जो नया लैंड रेवेन्यू सिस्टम था उसके कारण, और जो कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेटिव और जुडिशियल सिस्टम था उसके कारण। अब जो नेक्स्ट पैराग्राफ है उसमें इन्होंने दिया है कि जो पीजेंट थे वो सफ़र कर रहे थे हाई रेंट से, इलीगल लीव से और आर्बिट्रेरी जो इविक्शन हो रहा था उससे और अनपेड लेबर जमींदारी एरियाज़ के अंदर। और इन रैयतवारी एरियाज़ में क्या हो रहा था, जो गवर्नमेंट है खुद उनके ऊपर एक हैवी लैंड रेवेन्यू लगा रही थी। तो जो और बर्डन फार्मर थे उनका डर था कि जो उनका ओनली सोर्स ऑफ लाइवलीहुड है वो उसे ही ना खो दे, तो वो अप्रोच करते थे जो लोकल के मनी लेंडर्स होते थे, who made full use of their former difficulties by extracting high rates of interest on the money lent. और मैनी टाइम जो फार्मर है उनको मॉर्टेज करनी पड़ती थी अपनी लैंड और कैटल को, और सम टाइम जो मनी लेंडर थे वो सीज कर लेते उनकी मॉर्टेज जो उनसे बिलोंग करती थी। ग्रेजुअली हुआ क्या, और लार्ज एरियाज एक्चुअली कल्टीवेटर जो है रिड्यूस हो गई to the status of tenants, केवल किराएदारी बन के रह गई और शेयर क्रॉपर्स और लैंडलेस लेबरर्स ही बनकर रह गए। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में दिया हुआ है कि जो पीजेंट्स थे वो मैनी टाइम रिसिस्ट करते थे जो एक्सप्लोइटेशन है, soon realise that their real enemy जो उनका दुश्मन है उन्हें रियलाइज हो चुका, वो कॉलोनियल स्टेट है। समटाइम द जो डेस्परेट पीजेंट थे took to crime to come out of the intolerable condition, और these crime include robbery कर लेते थे, वो डकैती कर लेते, और उसको बोल दिया जाता है सोशल बैंडिटरी। अब नेक्स्ट स्टडी है survey of early peasantry movement. तो guys it's also very important. तो पहला देखते हैं that is Indigo revolt 1859 to 60। तो जो हमारे पहला है कि ये बंगाल के अंदर हुआ था। इंडिगो प्लांटर्स थे, nearly all Europeans exploited the local peasant by forcing them, उनको फोर्स कर रहे थे ग्रो करने के लिए indigo on their own land, कि उस उनके अपनी लैंड पे इंडिगो ग्रो करो instead of more paying crops के अलावा, जैसे राइस है जो उनसे ज़्यादा पे कर सकते हैं, लेकिन जो यूरोपियंस है उनको फोर्स कर रहे थे इंडिगो ग्रो करने के लिए। और जो प्लांटर्स हैं वो फोर्स कर रहे थे पीजेंट को कि वो एडवांसेस भी लें और एंटर करें फ्रॉडुलेंट कॉन्ट्रैक्ट में, which were then use against the peasant, जो उनके ही अगेंस्ट बाद में यूज़ किया जाएगा।
और जो प्लांटर्स हैं या कह सकते हैं कि यूज़ किया गया, और जो प्लांटर्स हैं intimidated the peasant through kidnapping, illegal confinement. जो पीजेंट हमने ऊपर देखा था जो कि डेस्परेट होके कि गुस्से में वो किडनैपिंग ये सब चीज़ें कर रहे थे, तो प्लांटर्स ने भी उनको ही कॉपी करा और अटैक करा वुमेंस के ऊपर, चिल्ड्रन के ऊपर, उनकी कैटल्स को सीज कर लिया और burning and demolition of houses और डिस्ट्रक्शन ऑफ क्रॉप्स को भी ख़त्म कर दिया। तो जो एंगर था पीजेंट्स का वो 1859 में बाहर आया, जो लेड कर रहे थे कौन, दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास नाडिया डिस्ट्रिक्ट के, और उन्होंने डिसाइड किया कि वो इंडिगो ग्रो नहीं करेंगे और रिसिस्ट किया फिजिकल प्रेशर जो प्लांटर का था और उनके लठियाल्स भी जो बैक कर गई थी पुलिस के द्वारा और कोर्ट के द्वारा। They also organise a counter force against the planters attack. और जो प्लांटर्स थे उन्होंने भी मेथड ट्राई करे लाइक इविक्शन और एनहेंस रेंट को भी बढ़ा दिया। तो द रोयस थे उन्होंने रिप्लाई कैसे किया कि वो रेंट स्ट्राइक पे चले गए, कि जैसे रिफ्यूज़ करा कि वो एनहेंस रेंट देंगे ही नहीं, और फिजिकली रेसिस्ट किया कि अटैम्प्ट टू एविक्ट देम, कि उन्होंने उनके घर से बाहर भी नहीं निकाल सकते थे। ग्रेजुअली हुआ क्या कि they learn the use of legal machinery. इससे क्या हुआ, वो लीगल मशीनरी को यूज़ करना सीख गए। तो इससे इनिशिएट हुआ लीगल एक्शन जो सपोर्टेड बाय फंड कलेक्शन। उससे फंड कलेक्शन के थ्रू हुआ लीगल एक्शन की तरफ ज़्यादा जागरूक हुए। तो जो बंगाली इंटेलिजेंसी है उसने एक सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया बाय सपोर्टिंग द पीजेंट्स, जो थ्रू न्यूज़पेपर कैंपेन के through, organisation of mass meeting के थ्रू, और प्रिपेयर किया मेमोरेंडा ऑन पीजेंट ग्रीवेंसेस के जो भी इनके तकलीफें थी उसके ऊपर एक मेमोरेंडा प्रिपेयर किया और उन्होंने सपोर्ट किया एक लीगल बैटल के थ्रू। तो गवर्नमेंट ने एक अपॉइंट किया एक इंडिगो कमीशन, एक इंक्वायरी करने के लिए जो प्रॉब्लम चल रही थी इंडिगो कल्टीवेटर्स की। तो बेस्ड ऑन इस रिकमेंडेशन के बेसिस पे जो गवर्नमेंट ने एक इशू किया नोटिफिकेशन इन नवंबर 1860 कि जो रियोट्स हैं could not be compelled to grow indigo ने कंपेल नहीं किया जाएगा इंडिगो ग्रो करने के लिए। एंड इससे इंश्योर हो जाता था कि जो सारे डिस्प्यूट्स हैं वो अब सेटल होंगे बाय लीगल मीन्स के थ्रू। बट जो प्लांटर्स थे जो ऑलरेडी फैक्ट्री बंद कर चुके थे और इंडिगो जो कल्टीवेशन है वर्चुअली ख़त्म ही हो गया था बंगाल से बाय the end of 1860। तो होप है आपको ये पूरा क्लियर हो चुका होगा। अब देखते हैं next heading, that is Pabna agrarian league. तो ड्यूरिंग 1870s और 1880s जो लार्ज पार्ट है ईस्टर्न बंगाल का उसने एक बिजनेस किया एग्रेरियन अनरेस्ट जो कोज हो रहा था बाय ऑप्रेसिव प्रैक्टिसेस जमींदार्स की। तो जो जमींदार्स थे वो रिसोर्सेज टू उन्होंने रेंट्स को अनाउंस कर दिया कि जो लीगल लिमिट थी उससे भी ज़्यादा, और प्रिवेंट करा जो किराएदार थे टेनेंट्स थे from acquiring the occupancy rent under act act ten of 1859। और अचीव करने के लिए इस एंड को जो जमींदार थे उन्होंने फोर्स यूज़ की, उनकी जो उन्हें इविक्ट कर दिया गया, उनकी कैटल्स भी ले ली गई, क्रॉप्स को नुकसान पहुंचाया गया।
Mostly litigation in court were the poor peasant found himself at his disadvantage. तो उसमें क्या है, कॉस्टली लिटिगेशन जो थी कोर्ट में लगती थी, जहाँ पे पुअर जो पीजेंट था वो अपने आप को डिसएडवांटेज महसूस महसूस करता था। अब नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं कि जो इस मूवमेंट को था पीजेंट का, उसे लीड किया यूसुफ साहिब परगाना ने, जो पटना डिस्ट्रिक्ट के थे। उन्होंने एक एग्रेरियन लीग फॉर्म करी और combination to resist the demand of the zamindar. और जो लीग थी उन्होंने एक रेंट स्ट्राइक ऑर्गेनाइज करी, जो रियोस से उन्होंने अब रिफ्यूज़ कर दिया कि वो एनहेंस रेंट नहीं देंगे और चैलेंज किया जमींदार्स को कोर्ट के अंदर। और फंड्स भी रेज किए गए जो रियोट्स थे उन्होंने कि जिसमें कोर्ट में वो केस अब लड़ सके। जो स्ट्रगल थी अब थ्रू आउट पटना फैल चुकी थी और other districts of West Bengal भी। तो जो मेन फॉर्म ऑफ स्ट्रगल था वो लीगल रेसिस्टेंस था और there was little little violence कि अब वॉयलेंस तो कम ही था, लेकिन जब अब स्ट्रगल चल रही थी वो लीगल रूप से चल रही थी। वो आपको यहाँ तक क्लियर हो चुका होगा। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में दिया हुआ है कि दो जो पीजेंट थे वो असंतुष्ट थे टू लिंगवर टिल 1885, जो मोस्ट ऑफ द केसेस थे लेकिन सोल्व हो गए थे पार्शली थ्रू ऑफिशियल मीन्स और पार्शली because of zamindar fear. तो हुआ क्या कि कुछ तो लीगल मीन्स से सोल्व हो गए और आधे जो है कि जमींदार डर गए थे, उनके डर की वजह से सोल्व हो गए। और जो बहुत सारे पीजेंट्स थे वो अब एबल हो गए to acquire occupancy rights and resist कर रहे थे एनहेंस रेंट, जो रेंट बढ़ा दिया था। जो गवर्नमेंट ने भी प्रॉमिस किया कि to undertake legislation to protect tenants from worst aspect of zamindar. तो गवर्नमेंट ने भी ये कमिट किया कि वो टीनेंट्स को प्रोटेक्ट करेंगे कानून के थ्रू। और 1885 में बंगाल टीनेंसी एक्ट पास हो गया था। Again a number of young Indian intellectual supported the peasant cause. तो उसमें इंक्लूड थे कि जो यंग इंडियन इंटेलेक्चुअल थे उन्होंने पीजेंट के कोज को सपोर्ट किया। तो उसमें जो यंग थे कि बंकिम चंद्र चटर्जी, आर सी दत्त और इंडियन एसोसिएशन अंडर सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि इन्होंने सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने कौन सा न्यूज़पेपर लाए थे ये, इससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा। अब नेक्स्ट है Deccan ryots. The ryots of Deccan region of Western India suffered heavy taxation under the Ryotwari system. तो जो रियोट्स थे डेक्कन रीजन में वेस्टर्न इंडिया के अंदर, उन्हें भी हैवी टैक्सेशन सफ़र करना पड़ रहा था रियोतवारी सिस्टम के अंदर। और जो ये सिस्टम्स हैं मालाबारी रियोतवारी, ये आपको अलग से वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया जाएगा कि ये जो नंबर टाइप ऑफ सिस्टम चले थे, क्योंकि यूपीएससी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है इनके ऊपर भी।
Here again जो पीजेंट थे वो अपने आप को एक ट्रैप में फंसा हुआ महसूस कर रहे थे, एक विशियस नेटवर्क में, विद the money lender जो थे वो एक्सप्लोइट कर रहे थे और जो मेन बेनिफिशियरी थे these money lender जो थे मोस्टली आउटसाइडर थे, कि जो थे गुजरातीज़ और मारवाड़ीज थे। और जो कंडीशन है बदतर से बदतर वर्ष हो रही जा रही थी, जिसकी वजह क्यों किसकी वजह से जो कॉटन का प्राइस था वो क्रैश हो गया था after the end of American Civil War और 1864 के अंदर। और जो गवर्नमेंट का डिसीजन था कि वो रेज करे लैंड रेवेन्यू को 50% in 1867 and a succession of bad harvest. तो इसमें हुआ क्या कि पहले तो जो रियोत थे डेक्कन के वेस्टर्न इंडिया के अंदर, उन्होंने एक हैवी टैक्सेशन का सफ़र किया और जो पीजेंट थे उन्होंने अपने आप को महसूस कर रहे थे ट्रैप्ड हुआ हुआ, और मनी लेंडर्स उनको एक्सप्लोइट कर रहे थे। जो मनी लेंडर थे मोस्टली आउटसाइडर थे, मारवाड़ी और गुजरातीज। और जो कंडीशन है और ज़्यादा वर्स होगी because of cotton price का जो था वो क्रैश हो चुका था अमेरिकन सिविल वॉर के बाद 1864 के अंदर। और 1867 में गवर्नमेंट ने लैंड रेवेन्यू रेज कर दिया, किस कितना, बाई 50%। तो 1874 के अंदर क्या हुआ, जो ग्रोइंग टेंशन थी मनी लेंडर्स और द पीजेंट के बीच में बढ़ गई, जिससे क्या हुआ, सोशल बॉयकॉट मूवमेंट स्टार्ट हो गया, जो रॉयल्स के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया आउटसाइडर के अगेंस्ट, जो मनी लेंडर्स थे। और रियोस ने रिफ्यूज़ कर दिया कि वो अब नहीं खरीदेंगे उनकी शॉप से, refuse to buy from their shops, और कोई भी पीजेंट कल्टीवेट नहीं करेगा फील्ड के अंदर। और जो बार्बर थे, वॉशरमैन थे, शू मेकर्स थे, वो भी सर्व नहीं कर रहे थे। तो this social boycott spread rapidly in to the village of Poona तक ये पहुंच गया, अहमदाबाद, अहमदनगर, शोलापुर और सतारा, यहाँ तक बहुत तेज़ी से पहुंच गया। सुन क्या हुआ, जो सोशल बॉयकॉट मूवमेंट था वो ट्रांसफॉर्म हो गया एग्रेरियन रियोट्स में, with systematic attack on money lenders house और शॉप्स पे। और जो डेप्ट बॉन्ड थे उनको डीड्स जो हमारी थी वो सभी जला दी गई और पब्लिकली बर्न कर दी गई। तो गवर्नमेंट सक्सीड रही इस मूवमेंट को रिप्रेस करने में, दबाने में। तो as a consolation conciliatory measure जो डेक्कन एग्रीकल्चरिस्ट रिलीफ एक्ट है वो पास कर दिया गया 1879 के अंदर। और इस टाइम भी जो मॉडर्न नेशनलिस्ट इंटेलिजेंस है महाराष्ट्र का, उसने इस पीजेंट कॉज को सपोर्ट किया। जैसे हमने ऊपर वाले इंडिगो में पढ़ा था कि जो यंग जो हमारे नेशनलिस्ट हैं उन्होंने इसको सपोर्ट किया था पीजेंट का, उनमें से बंकिम चंद्र चटर्जी थे और आशीष दत्ता थे, आप ऊपर देख चुके हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं change nature of peasant movement after 1857।
तो इसमें जो फर्स्ट है पीजेंट इमर्ज कर रहे थे as a main force in agrarian movement fighting directly for their own demand. अब वो अपनी ओन डिमांड के लिए, अपनी की डिमांड के लिए डायरेक्टली फाइट कर रहे थे और जो इन्होंने डिमांड किया was centre almost wholly on economic issue. ये गाइस इंपॉर्टेंट है कि जो इनका नेचर जो चेंज हुआ 1857 के बाद, तो उन पहले तब क्या करने लगे वो कि अपनी डिमांड खुद रखने लगे। दूसरा, उनकी जो डिमांड थी वो मोस्टली मूव कर रही थी अराउंड इकोनॉमिक इश्यूज़ के ऊपर, और जो मूवमेंट था वो अब डायरेक्ट कर रहा था जो हमारे इमीडिएट एनिमीज़ थे पीजेंट्स के, लगे फॉरेन प्लांटर्स, इंडिजीनियस जमींदार्स, मनी लैंडर्स। रियल एनिमी नहीं देख पा रहे थे जो हमारी कॉलोनियल स्टेट थी। और जो फोर्थ पॉइंट है कि जो स्ट्रगल्स थी वो डायरेक्टेड टुवर्ड स्पेसिफिक और लिमिटेड ऑब्जेक्टिव और रिड्रेसल ऑफ पर्टिकुलर ग्रीवेंसेस, कि उनका जो इमीडिएट कोई भी उनकी जो परेशानी है वो बस दूर हो जाए, उसके ऊपर उनका ध्यान था, लॉन्ग टर्म उनका ध्यान नहीं था। तो जो कॉलोनियलिज्म था वो टारगेट नहीं था इस मूवमेंट का, जैसे मैंने आपको अभी ऊपर पॉइंट में बताया। और ये ऑब्जेक्टिव नहीं था this movement का कि एंड करें सबऑर्डिनेशन और एक्सप्लोइटेशन पीजेंट का। और टेरिटोरियल रीच भी इसकी बहुत लिमिटेड थी इन मूवमेंट्स की, और कोई कंटिन्यूटी नहीं थी स्ट्रगल के अंदर, कोई लॉन्ग टर्म ऑर्गेनाइजेशन नहीं था जो ऑलरेडी बता चुका हूँ। और पीजेंट ने डेवलप किया एक स्ट्रॉन्ग अवेयरनेस लीगल राइट्स के प्रति और assert them in and outside the court, जो हम ऊपर देख ही चुके हैं कि मोस्टली जो अब इनका मूवमेंट है वो लीगल हो गया था। अब देखते हैं वीकनेस। तो there was lack of adequate understanding of the colonialism. तो इनके अंदर कमी थी अंडरस्टैंडिंग कर सके कॉलोनियलिज्म, क्योंकि ये इमीडिएट जो इनका ग्रीवेंसेस है उसको ही देख पा रहे थे। और नाइनटीन सेंचुरी में peasant did not possess a new ideology और न्यू सोशल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल प्रोग्राम। और जो इनकी स्ट्रगल है वो मिलिटेंट नेचर की थी, लेकिन within the frame of old social order के ही थी, जिसमें लैक कर रहा था positive conception of alternative society, कि वही पुरानी विचारधाराओं में ही थी इनकी जो भी स्ट्रगल थी। अब देखते हैं जो लेटर मूवमेंट्स हुए। तो गाइज ये यहाँ से हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करते हैं। ये दो पार्ट में आपका पूरा एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, वरना वीडियो लंबी हो जाएगी। तो guys if you have any doubt you can ask me in the.